हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बगडी नगर पुलिस पहुची मौके पर अभी आए खबर के मुताबिक अवैध हतियार की कारोबार में किशोर को धकेला अवैध पिस्तल एवं दो जिन्दा कार्टूस के साथ संदक्षन में लिया दो बदमाश भी गिरफता अनलोक बन के प्रथम चलन में अब शहर में अवैध हतियारों की खरीद फरोकत भी सामने आने लगी है बदमाश अपने काले कारोबार में बालकों को धकेल रहे हैं महामंदर पुलिस ने एक किशोर को संदक्षन में लेकर उसके पांस से अवैध पिस्तल वर दो जिन्दा कार्टूस बरामत किये हैं पूचताच में दो बदमाशों का नाम सामने आने पर पुलिस ने उने भी पकड़ा है उनके निशान देही पर और हतियार भी बरामत हो सकते हैं पुलिस आएक प्रफलकुमार के अनुसार अनलोग प्रथम चलन में आपरादे कतीवीदिया बढ़ने की संभावना के चलते कमीश्ट्रेट पुलिस को विशेश दिशा निर्देश शारी किये गए हैं इन में मादक पदार तसकरी से लेकर अवैध हतियारों का पता लगाया जा रहा है हिस्ट्री शीटर पर भी पुलिस की नजर है बुदबार रात को महामंदिर पुलिस ने एक किशोर को अवैध हतियार के साथ पकड़ा थाना अधिकारी सुमेरदान ने बताया कि भदवासिया ओवरब्रिच के निकट किशोर के पास से एक अवैध पिस्टल एवं दो जिन्दा कार्टूस जप्त किये गए किशोर ने पूछताच में दो बदमाशों के नाम बताया इस पर जिला स्पेशल दीम ने दोनों बदमाशों शंबू भवन फते सागर मस्जित के निकट रहने वाले विजे कुमार उर्फ काली एवं रामपाग महामंदिर निवासी वैभव कच्वा को हिरासत में लिया इन लोगों ने हतियार किस्से और कितने में खरीदे हैं इस बात पर पूछताज की जा रहे हैं विजे कुमार के पास से और अवेध हतियार परामत हो सकते हैं जागरुप टीवी की खास रिपोर्ट